सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel Express India news पे। तो आज हम बड़ी इंटरेस्टिंग और एक लेटेस्ट वीडियो देखने वाले हैं, जिसमें आप देखेंगे Tarek fatah साहब जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है Bharat के बारे में और जो हाल फिलहाल के मुद्दे चल रहे हैं उस पर काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल बातें हमें बताएंगे। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए नई और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat।
Thank you very much sir. Sir एक तो ये बताइएगा कि जिस तरीके से हमने uh, मतलब क्योंकि Nupur sharma कंट्रोवर्सी के ऊपर बहुत ज़्यादा बात हो गई है, मेरे ख्याल में कोई मीडिया ऐसा नहीं है दुनिया का जिन्होंने इसके ऊपर बात ना की हो। लेकिन सर वो मिर्ज़ जो एक इंजीनियर मिर्ज़ा साहब है pakistan के, उनकी एक वीडियो वायरल है, उसके बाद इस इशू को आप किस तरीके से देख रहे हैं? क्योंकि बहुत ज़्यादा हिंदुस्तान में भी देखी जा रही है वीडियो, pakistan में भी, और uh, मेरे ख्याल में बड़ी एक बैलेंस बात उनकी तरफ से आई है।
हाँ, मुझे, मैं तो हैरान हूँ कि pakistan से कोई बैलेंस बात <laughs> हो गई। देखिए, सीधी बात है, आप जानते हैं, मैं जानता हूँ, बचपने से हमको हिंदुओं का मजाक उड़ाना, उनके देवताओं का यू नो मॉकरी, ये तो हमें पढ़ाया जाता है ना कि अ, अ, कभी मैंने किसी को, मैं 30 साल रहा pakistan में, 10 साल सऊदी अरेबिया में रहा, कभी मैंने किसी मुसलमान से हिंदुओं के बारे में अच्छी बात सुनी नहीं, कोई है ही नहीं। वो पता नहीं हमारा फर्स्ट कजन से शादी कर करके हमारी कोई फिजियोलॉजिकल डैमेज हो गया कि हम किसी चीज को एक बैलेंस्ड अंदाज में, अ, दो सच साथ साथ बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। बोले अगर हम सच बोलें तो बाकी सब तो हैं ही झूठे, वो कुछ भी बोलें। तो ये एटीट्यूड एक इस्लामिक सुप्रीमेसिस्ट आइडिया है जिसके अंदर हम कुछ कंट्रीब्यूट किए बगैर अपने आप को सबसे, अ, सुपर समझते हैं, और अगर ना कर सके कुछ कंट्रीब्यूट तो जो दूसरे लोग हैं, हमारे पड़ोसी हैं, जो इस धरती के अंदर कितने हैं, एक डॉट है हमारा, पूरी आप कॉस्मोसिस को देखिए, ये एक छोटी सी जगह है मिट्टी के दाने के जितना, जिसके ऊपर इंसान बनी नौ इंसान रहता है। हम सबसे दुश्मनी रखना चाहते हैं, हम सबको नीचे गिराना चाहते हैं। अब Nupur sharma को देखिए आप कि जब मुसलमान टीवी पे आके शिवलिंग का मजाक उड़ा सकता है, हर मुसलमान हिंदू मज़हब को एक नफ़रत के अंदाज से देखता है। चले हर ना भी, हर पाकिस्तानी तो कम से कम देखता है। हिंदुस्तान में हो सकता है दो चार शरीफ लोग हों जो हिंदुओं को अपना हम वतन समझते हों या जिन्होंने पनाह दी मुसलमानों को हिंदुस्तान में, उनका वो खैर समझते हों। लेकिन आम तौर पे we consider themselves to be inferior. हम गोश्त खाते हैं, वो सब्जी खाते हैं, हम जिहाद करते हैं, उनसे होता नहीं है, हम इन पे हमला करते हैं, इनकी बेटियां उठा के ले जाते हैं, दमिश्क में, बगदाद में बेचते हैं, हम तैमूर के बेटे हैं, हम पता नहीं क्या क्या हैं, औरंगज़ेब को हम आ, मानते हैं कि बहुत बड़ा हमारा हीरो था। हर वो शख्स जिसने हिंदुस्तान का नुकसान पहुंचाया और हिंदुस्तान को उजाड़ा है हमला करके, वो है मुसलमानों का हीरो। इतना का सब करने के बाद Nupur sharma तो यही कह रही है कि अगर मैं आपको आपकी हदीसें पढ़ के सुना दूं जिसमें ये लिखा हुआ है कि घोड़ा आसमान पे जाता है या दुनिया चपटी है या रसूलुल्लाह की जो शान में गुस्ताखी तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ये तो हमारी रियलिटी है कि उन, उनकी शादी कब हुई और आयशा कब उनके घर, ये ये वो दुश्मन नहीं कह रहा, ये हम कह रहे हैं, हमारे मौलाना कह रहे हैं, हमारी किताबें कह रही हैं कि नौ साल की उम्र में द मैरिज वाज कंजुमेटेड, और वो टीवी पे कहती है यही बात। वही दंगा को दस बीस शहरों के अंदर मार पीट, और वो कतर जैसा मुल्क जो है जिसके अंदर वोट की स्पेलिंग नहीं आती किसी को, कोई नॉन मुसलमान वहां सिटीजन नहीं हो सकता, वो लेक्चर दे रहा था India को कि भैया तुमको हम ठीक कर लेंगे, डेमोक्रेसी लेके। अरे भाई तेरा आनंद, तो मुसलमानों तुम्हारा ताल्लुक क्या है डेमोक्रेसी से? तुमने तो पूरे पूरी यानी खिलाफतें उड़ा दी कत्ल कर करके एक दूसरे की। उमैयदों ने इसको मारा, अब्बासियों ने उसको मारा, मुतज़िलाइत को ख़त्म कर दिया। तुम्हारे यहाँ तो ट्रांसफर ऑफ पावर का कंसेप्ट नहीं है, तुम India को लेक्चर दे रहे हो कि वहाँ डेमोक्रेसी और माइनॉरिटीज का क्या हशर होगा। जहाँ पे बैठे हुए हैं दुनिया की नंबर टू पॉपुलेशन मुसलमानों की, उस पे कतर और सऊदी अरेबिया और pakistan और पता नहीं छोटे छोटे छुटभैया मुल्क, वो लेक्चर दे रहे हैं कि डेमोक्रेसी ठीक करो।
तो उल्टा चोर कोतवाल को डांट रहा है ना ये तो।
सर एग्ज़ैक्टली ओके, बिल्कुल ये बात आपकी ठीक है, लेकिन सर एक चीज़ और है कि हम लोगों की अगर कोई बात हम करते हैं, मैं अगर एज़ अ मुस्लिम करता हूँ, तो क्यों मैं कोशिश ये करता हूँ कि यार मैं अपने अ, जिस रिलिजन को मैं फ़ॉलो करता हूँ, उसको ऊपर उठाने के लिए मैं दूसरे को डिग्रेड करने की कोशिश करूँ। सर ये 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 क्या मेंटालिटी प्लीज़।
मैं जवाब देता हूँ। ये तो हमारी उम्मत का डेस्टिनेशन है। जब तक पूरी दुनिया में इस्लाम का राज नहीं होगा और ग़ज़वा हिंद में तो ख़ास तौर पे मेंशन है जब तक हर हिंदू मुसलमान नहीं बनेगा और हर हिंदू टेंपल नहीं तोड़ा जाएगा उस वक्त तक रोज़ क़यामत नहीं आएगी। और रोज़ क़यामत जो है वो मुसलमानों की एक उमंग है क्योंकि ज़िंदगी शुरू होती है हमारी मौत के बाद। ये तो टेम्पररी लाइफ है ना, पैदा हुए और साठ सत्तर अस्सी के अंदर चल बसे और फिर वो जब यहाँ से डायरेक्ट कनेक्टिंग फ्लाइट जन्नत को मिलती वहाँ जाके फिर हम बैठेंगे। तीन तीन सौ फुट बड़ी हूरें मिलेंगी हमें, यहाँ तो कोई नसीब नहीं थी हमें, उधर जाके ठाट करेंगे और उसके अंदर रुकावट है काफिर। एक फौज जेरूसलम से निकलेगी रोम की तरफ और दूसरी हिंद की तरफ, और तब जाके रोज़ क़यामत आएगा जब ख़त्म हो जाएगा। जब आपकी ज़िंदगी मौत के बाद शुरू हो और बाकी जो दुनिया में लोग हैं वो इस ज़िंदगी में कंट्रीब्यूट कर रहे हों, तो इसी का नतीजा है कि हमारी कोई उमंग नहीं है, हमारी कोई ऐसी जुस्तजू नहीं है कि किसी का आ, किसी और का फ़ायदा हो जाए, को पेनिसिलिन ईजाद कर ले हम। जो थे हमारे जो मैं समझता हूँ जब अरब जो इनिशियल रेन था उनका, उसमें बड़ा बड़ा फिलोसोफर बना, लेकिन उनको भी काफिर दे के मारा गया, भगा गया। इब्न रुश्द को देख लीजिए, किंदी को देख लीजिए, अब खलदून को देख लीजिए, जो शख्स कंट्रीब्यूट कर सकता था उस पर तो लगा इल्ज़ाम कुफर का। तो भाई लोगों ने कहा अच्छा हम कुछ नहीं करते, आप बताइए मौलवी साहब क्या करना। उन्होंने कहा यूं उठना और यूं बैठना और हाथ यूं बांधना, सिर पे जाना। आज तक मैं तो मस्जिद में आई थिंक मैं कुरान पढ़ने जाता था, मैं सात आठ साल का था, मैंने पूछा ये हम ऊपर नीचे क्यों जाते हैं, पिटाई हो गई उस पर। मेरा एक सवाल था, ये हम ऊपर ये क्या ये क्या कर रहे हैं हम हम खड़े होते हैं, फिर बांधते हैं, फिर घुटने पे जाते हैं, फिर सीधे में जाते हैं, ये ये व्हाट डज दिस मीन? आज तक नहीं कोई जवाब मुझे दे पाया। सवाल करने का की गुंजाइश ही नहीं है। आपने सोचा कैसे?
क्यों हम काउंटर क्लॉकवाइज जाते हैं हज के अंदर और दुनिया की हर चीज अल्लाह की बनाई हुई क्लॉकवाइज है? तो को हम गलत कर रहे हैं या हमसे गलत करवाया जा रहा है या कोई गलत मिस्टेक हो गई कहीं बीच में? कोई रीजनेबल एक्सपेक्टेशन देने को तैयार नहीं है विद इन मुस्लिम्स। ओके, अब बाहर का आदमी को ये पूछ ले कि भाई ये घोड़ा कैसे आसमान पे उड़ गया, तो आपको गुस्सा क्यों होता है?
हुँ।
आप ये कहिए कि अल्लाह की मर्जी है घोड़ा उड़े, उसकी मर्जी के बगैर तो नहीं हो सकता।
सर बड़ा अ, ब बहुत बहुत अ, ज़बरदस्त पॉइंट आपने रेज़ किया। बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि सवाल अ, करने का हक होना चाहिए, बिल्कुल ज़रूरी है।
हम्म।
सर एक चीज़ अ, मतलब इस इश्यू से रिलेटेड आजकल बहुत ज़्यादा अ, ब इंटरनेशनल मीडिया में भी ये चीज़ रिपोर्ट हो रही है और हम भी देख रहे हैं कि अ, जो सेक्युलरिज़्म के हवाले से हिंदुस्तान एक अ, हम pakistan जितना मर्ज़ी मतलब बुरा कहें या अच्छा कहें, लेकिन सेक्युलरिज़्म के हवाले से और उनकी डेमोक्रेसी की अ, मेरे ख़्याल में तारीफ़ करने पे लोग सर मजबूर होते हैं कि लार्जेस्ट में अ, डेमोक्रेसी जो मर्ज़ी मतलब मैंने कहा कि बेशक pakistan जो मर्ज़ी उसको कहे, लेकिन pakistan के अंदर बेतहाशा लोग उनकी मिसालें देते हैं।
हाँ, you have to. हम्म, हम्म।
सेक्युलरिज़्म के ऊपर सर ये ये जो वाक़या अभी हुआ या इससे रिलेटेड कुछ और वाक़यात हमने देखे पिछले कुछ सालों में, कुछ असर हुआ है या अ, मतलब जो वो जिस तरफ जा रहे हैं कि वो कह रहे हैं कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि हमें सेक्युलरिज़्म नहीं भई हमारे हिंदू स्टेट है हिंदुस्तान इसीलिए कहते हैं, या ये ठीक है, आप क्या समझते हैं इस चीज़ को?
देखिए, सेक्युलर जितना भी हो जाए हिंदुस्तान, उसका नाम हिंदुस्तान है क्योंकि वो हिंदू है, हैं?
जी। जी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल।
सब दुनिया की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है, सब बाकी मर गई, हमने तो सफाया कर दिया पर्शियन सिविलाइजेशन का और इजिप्शियन सिविलाइजेशन का।
जी।
तो हमारा काम है तौहीद को और इस्लाम को इम्पोज करना। हमको वोटिंग करा के थोड़ी जाते हैं ईरान में कि भैया ये हमारा मजहब आया, आप बताइए, एक्सेप्ट करें ना करें। हर जगह हमारी फौजों ने तहस नहस कर दिया और हंड्रेड परसेंट तकरीबन लोग मुसलमान हो गए, है ना। ये हिंदुस्तान है जहां मुसलमान जाके बैठ गया और वापस नहीं गया और सेटल डाउन हो गया। इत, तभी तो इतने सैयद पड़े हुए हैं हिंदुस्तान में, इतने तो सैयद सऊदी अरेबिया में नहीं है। कुरैशी आपको मिलता ही नहीं है कहीं सिवाय दिल्ली के। ये कैसे हो सकता है? हाशमी भी सारे यहीं बैठे हुए हैं, सब के सब चले आ गए यहाँ पे।
हुँ।
भाई इसलिए यहाँ आए क्योंकि यहाँ रसूलुल्लाह ने भी कहा कि मुझे हिंद से खुशबू आती है। उन्होंने तो नहीं किसी अपने डेलीगेशन को भेजा, जब सब हर जगह इनविटेशन भेजी उन्होंने दुनिया के जो हुक्मरान थे कि भाई आप इस्लाम कबूल करें।
हाँ।
हिंदुस्तान तो नहीं गया ना कोई।
जी।
सबसे पहले जो मस्जिद भी बनी वो केरल में बनी, नीचे वही हिंदू बादशाह ने अपनी जमीन दे दी कि ये मुसलमान आते हैं यमन से, इनको जगह नहीं है पढ़ने की। हमने उसका आज तक ना सिर्फ शुक्रिया नहीं किया। आपको पता है कि पूरे कोई एक हजार साल में <clears throat> एक हिंदुस्तानी इस्लामिक सुल्तान, मुगल, खिलजी, बाबर, कोई भी लीजिए, उसने गवारा नहीं किया उस मस्जिद पे हाजिरी देने के, सिवाय जो एक India के प्रेसिडेंट थे जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे, वो अपनी रिटायरमेंट के बाद, क्योंकि वो भी तमिल हैं करीब का, ही वेंट एंड विजिटेड।
हुँ।
हमें तो पता ही नहीं, हम कहते हैं वो मोहम्मद बिन कासिम आया था। अरे भैया, मोहम्मद बिन कासिम से बहुत पहले मुसलमान आ गए थे India में, साउथ में, ट्रेडर्स। तो जब हमारी सोच में एक एरोगेंस हो और there is nothing to back us, अगर ये होता बिलफर्ज महाल के हमने इब्न रुश्द को इंट्रोड्यूस किया होता हिंदुस्तान में, या इधर किंदी आए होते और यहाँ बैठ के कंट्रीब्यूट किया होता, उसके बजाय हिंदू जो टीचर्स थे वो बगदाद में बैठे हुए मैथमेटिक्स पढ़ा रहे थे। इनकी साइंसेज, इनका जुपिटर का वो जो सरकमफ्रेंस है, ये सब उस वक्त तय करके बैठ गए हिंदू, जब आ, किसी ने सोचा नहीं था कि दुनिया गोल है या नहीं है।
हाँ।
तो एक बड़ी एडवांस सिविलाइजेशन की दस हजार साल पुरानी हिस्ट्री है, जहाँ हम जन्म ले रहे हैं। आपके जो पश्तून इलाके हैं फॉर एग्जांपल, ये तो तमाम बुद्ध थे या हिंदू थे। बमियान स्टैचू को बनाना आप बताइए मुझे, किस जमाने में कब बना और कैसे लोगों ने खोद के किया, ये भी एक कंट्रीब्यूशन है।
हाँ।
हमारा क्या है कि हमने उस पर बम लगा के तोड़ दिया। तो जब
हाँ, अनफॉर्चुनेटली सर, अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल।
है ना, तो हमारा कंट्रीब्यूशन है डिस्ट्रक्शन। हम ये भी नहीं एक्सेप्ट करते कि जो फौजें आई मुसलमानों की हिंदुस्तान में, वो तो सब मर्द थे ना, तो हम पैदा हिंदू माओ की वजह से हुए ना, तो ये तो हो ही नहीं सकता कि कोई सैयद भी हो तो उसकी माँ हिंदू ना हो।
जी। ठीक।
अब फिर कह रहे माँ के पैर के नीचे जन्नत है। अरे भाई जन्नत है तो कम से कम अपनी माँ को तो एक्सेप्ट कर लो यार। पता नहीं अब्बा जो थे हमारे घोड़े पे आए थे, अम्मा बेचारी, अम्मा का जाने दो ना।
एग्ज़ैक्टली। अ, राइट अ, राइट। अच्छा सर एक चीज़ और है अ, मतलब ये तो बिल्कुल आपकी
ये भी बात आपकी, मैं बताऊं आपके सुनने वालों को बुरी लगेगी, क्योंकि सच हमसे बर्दाश्त नहीं होता।
जी। जी, जी।
अब ये हालत हो गई मुसलमान।
ये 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 बिल्कुल आपकी बात सर एक चीज़ और हमने यहाँ पे देखी कि अ, मतलब सऊदी अरेबिया की तरफ से रिएक्शन, कतर, ईरान, कुवैत और इन कंट्रीज़ की तरफ से रिएक्शन आया। फिर उसके बाद pakistan की तरफ से भी रिएक्शन हुआ, लेकिन उसी दौरान अ, जो अ, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर है वो 3 रोज़ा दौरे पे सर दिल्ली चले गए।
जी।
उस रिएक्शन के बाद की बात सर कर रहा हूँ। और अ, एक डेलीगेशन अ, हिंदुस्तान का दोहा में मौजूद था, उनकी वो मुलाकात सर ये क्या मतलब एक मैं ये अ, समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि अ, फिर उन्होंने सिचुएशन हालाँकि खराब हुई, बड़े सारे एक्सपर्ट कह रहे थे कि अरब दुनिया के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं नरेंद्र मोदी जी के या फिर हिंदुस्तान के। लेकिन उसके बाद एकदम से उन्होंने चीज़ों को कंट्रोल किया।
हमने यहाँ पे काफ़ी वो किया लेकिन उसके बाद जब हमने देखा कि अब अरब भी थोड़े से डाउन हो गए तो हमने भी आहिस्ता-आहिस्ता से फिर ख़ामोशी इख्तियार कर ली, pakistan की बात कर रहा हूँ।
सर कंट्रोल देखें सर, कोई सौ साल तक तो India का रुपया चलता था वहाँ।
हाँ।
हाँ? ओमान, ये तमा, ये पूरा पर्शियन गल्फ का एरिया, इसका ताल्लुक हिंदुस्तान से है। यहाँ के 1940-50 में अरब फ़कीर आपको मिल जाते थे कराची बम्बई में भीख मांगते हुए, हैं?
ओह!
और वो ये कहते थे कि मैं आ, मुझे इसलिए खैरात दो क्योंकि मैं सैयद हूँ। ये भी हमने देखा है।
ओके।
हमारे यहाँ तो यहूदी भी रहते थे, यहूदी कब्रिस्तान है कराची के अंदर, पेशावर में भी है।
जी, बिल्कुल।
तो हम लोग शॉर्ट टर्म मेमोरी है हमारी, हमें पता ही नहीं कि हम हैं कहाँ, हम कौन हैं। इसीलिए सारे पंजाबी आपके pakistan में उर्दू बोलते हैं, पंजाबी बोलने से बड़ी उनको शर्म आती है। एक वजह होती है ना, दुनिया की पहली कौम है जो अपनी माँ बोली से शर्मिंदा है। <laughs> आपको कहीं नहीं मिलेगा, कोई बलोच, कोई बंगाली, कोई पश्तून, कोई गुजराती, कोई सोमाली, कोई दुनिया का कोई शख्स जो है अपनी माँ बोली से शर्मिंदा नहीं है, नहीं है। शर्मिंदा है तो वो आर्टिफिशियल महाजिर, जो आर्टिफिशियल लखनवी जो लाहौर में रहते हैं। तो वी आर विदाउट आइडेंटिटी। हमें ये पता चल गया कि two nation theory was a failure. हमने आज तक नहीं समझ में आया कि सबसे मजहबी आदमी पार्टीशन के वक्त जो हमें था वो अब्दुल खान अब्दुल गफ्फार खान थे। उनको हमने जेलों में बंद करके एंड में he didn't even want to get buried in pakistan और जलालाबाद लाखों लोग गए उनके जनाजे में, हैं?
जी, बिल्कुल।
तो हमारा क्या वैल्यू रह गई? हम किस रुख पे जा रहे हैं? हमें इमरान खान अच्छा लग जाता है, इतना हैंडसम आदमी बना दिया अगर अल्लाह मियाँ ने, तो फिर हम कौन हैं? उसको होना उसकी मर्जी, कितनी बीवियां करे। लोग मरी जा रही हैं, बच्चियां चीखे मार रही हैं, इमरान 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 कर। अरे एक आदमी ने नौकरी नहीं की जिंदगी भर, जादूगरनी से शादी की है, वो टूना टाना करके फ्यूचर डिसाइड कर रही है, और हम मरे जा रहे हैं। और मिडिल क्लास की, अपर मिडिल क्लास की आंटियां चीखो पुकार कर रही, इमरान इमरान, तब्दीली आएगी और घबराना नहीं है। इतना स्टूपिड आदमी, आई मीन मुझे एतराज उसकी कोई उस पे नहीं है कि इतना डम आदमी कैसे पाकिस्तानी इलेक्ट करते हैं, या मुसलमानों की क्या हो गया है कि वो रंग और स्मार्टनेस पे बात करते हैं कि क्या होना चाहिए।
हुँ।
उसमें तो <laughs> नरेंद्र मोदी को तो वो सिटी काउंसिल ना इलेक्ट करेंगे कि ये क्या देखो यार अजीब से कुर्ता पजामा पहन के घूमता है वेस्ट कोट पे।
We have lost our bearings. आज बांग्लादेश हमसे आगे निकला हुआ है, श्रीलंका को एड दी है उसने। <laughs> क्या आपके बुरे हालात हैं।
सर बांग्लादेश की आजकल एक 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 अ, मतलब मैं अ, एक पोस्टर सा बड़ा वायरल है, pakistan में भी लोग उसको बहुत ज़्यादा एप्रिशिएट कर रहे हैं सर मैं ये कहूँगा। अ, कि वो कहते हैं कि मुल्ला को मस्जिद में रखा, फ़ौज फ़ौजियों को अपने बैरक्स तक रखा और हुकूमत अपने एक जो उनके अ अ, काम है वो कर रही है।
हम्म, हम्म।
इसी वजह से बांग्लादेश आप अ, मतलब अ, ये खबर आ रही है कि शायद ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट थी कि ग़ालिबन हिंदुस्तान से भी अमीर हो गया। जीडीपी ग्रोथ तो उस जितना नहीं हो सकता क्योंकि हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है।
हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, जी, जीएनपी जो है, it is growing, it is the fastest growing economy.
लेकिन लेकिन जी, जी। yes.
वहां पे भी pakistan की, अ, मैं आपसे क्या कहूं, वहां पे भी हमने शरारत सत्तर के बाद करते रहे। हम, हम ही थे इरशाद मोहम्मद के साथ, ज़ियाउर रहमान, खालिदा ज़िया। एक मैं बड़ा फेमस केस है, गूगल कर लीजिएगा, जिसको कहते हैं टेन ट्रक केस।
ओके।
देखिए pakistan कितना वहां जाके, अ, इनमें जो, अ, जो बर्मा से आए हैं, अ, लोग वहां सेटल हुए, उनमें कितनी शरारत, क्योंकि उनका हेडक्वार्टर कराची में था। ये जो रोहिंग्या मूवमेंट थी, वो बंदा जो हेड था वो, वो कभी गया ही नहीं बर्मा, वो रोहिंग्या वो कराची में बैठा हुआ।
जी, जी।
तो हमारी, अ, ब-, जो एक lack of, uh, contribution to human society तो है ही है, लेकिन हम ये समझते हैं कि हमारा बड़ा एहसान है दुनिया पे कि हम जीते हैं। हमारी एरोगेंस की आपको कोई मिसाल नहीं मिलेगी कि आई, मैं नहीं समझता हूं कि कोई बैठ के ये कभी बैठता है अपनी फैमिली के साथ और कहता है कि आ, ये अहमदियों को क्यों पिटाई कर रहे हैं, या बच्चों को एक्सप्लेन करें कि शिया क्यों, अ, शिया कहाँ से काफिर हो गए, रिफादा उसे पता नहीं क्या कुछ कहते हैं। मैं हैरान हूँ कि क्या बताया जाता है शियों के अगेंस्ट, हजारों को पकड़ के, हजारों की बदनसीबी है कि उनकी शक्लों से वो कहते हैं कि हम शिया। बाकी जो यूपी यूपी के शिया हैं या पंजाबी शिया हैं वो तो घुल मिल जाते हैं, रिजवी नाम हटा देते हैं सामने से और ये सब। तो we have become a laughing stock of the world.
सही।
Two nation theory जब तक pakistan नहीं छोड़ेगा और अपने आप को एक सेक्युलर मुल्क बनाएगा as an administrative unit, countries का काम होता है अपने शहरियों को, अ, सहूलत प्रोवाइड करना, उनको गवर्नेंस करना। अ, अ, ये थोड़ी कि आप वहां बैठ के करें कि, अ, मद-, रियासत मदीना होगी। अरे क्या बिजली आएगी वहां? इसका मतलब बिजली खत्म कर दें, क्या पानी नलके से बंद कर दें, तब रियासत मदीना तो वही हुई ना कि ना सड़क।
हुँ। सर लेकिन <clears throat> लेकिन ये यही तो प्रॉब्लम है कि अ, मतलब हम उन चीज़ों के साथ जोड़ते हैं और अ, फिर अ, शायद अगर मैं कहता हूँ कि बाकी चीज़ें छोड़ दें कि मतलब ये बिजली ये उस वक़्त नहीं थी, लेकिन कम से कम वहाँ पे शायद एक बैलेंस हुआ करता था। सर यहाँ तो वो भी नहीं है ना, रूल ऑफ लॉ जो है या फिर लोगों के पास जस्टिस अ, जो है वो नहीं पहुँचता। सर बात इस वक़्त चल रही है pakistan में एफएटीएफ से अ, कह रहे हैं कि ग्रे लिस्ट से शायद निकल जाए, लेकिन आईएमएफ के सामने एक बुरा हाल है।
हम्म।
मतलब अ अ, आपसे भी थोड़ी देर पहले मेरी बात हो रही थी शो से पहले कि डॉलर का रेट 212, 214, 216 तक जा चुका है ओपन मार्केट में।
जी, जी। मैंने आपको बताया जब मैं गया हूँ तो ग्यारह रुपये का था।
बाकी महँगा जी, जी। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
अब मुझे बताइए कि हमारी वेल्थ जो है उसको उसकी डिवैल्यूएशन हो रही है कि जो चीज एक डॉलर में चार साढ़े चार रुपए का होता था डॉलर, मैं सिक्सटीज की बात कर रहा हूँ, मैं 78 में I left pakistan, it was 11 dollar.
हुँ, हुँ। जी।
मैं लास्ट टाइम आया हूँ तो 96 में आया हूँ शायद pakistan.
जी।
उस वक्त भी कोई ऐसा क्राइसिस रिडन सिचुएशन नहीं थी।
जी, जी।
ये आप मुझे बताइए 200 के यू सडनली आपके पास वही चीज है, हैं, लेकिन उसकी वैल्यू एकदम घट जाती है।
हाँ।
और फिर दूसरी जगह कंपेयर करिए कि billions of dollars worth of सोना और कॉपर सैंडक के अंदर वो जो कैनेडियन कंपनी को ठेका दे दिया कितने बिलियन डॉलर का, वो सोना लूट के ले जा रहे हैं यहाँ से और उस पर भी खामोश हैं सब।
हाँ। जी, जी। जी।
सो हुआ ये है कि हम एक कंट्री को एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट नहीं समझते। हम नहीं समझते कि हुकूमत का इलेक्ट होना इसलिए होता है कि वो प्रोवाइड करे security, civil order, schooling, hospital, day care, disable लोगों का देखभाल, ट्रैफिक क्या है, सड़कें, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये होती गवर्नमेंट। हमारे जहन में है कि हुकूमत होती है जो जिहाद डिक्लेयर करे। हम अपने समझते हैं हमारे हीरोज ही वो हैं। आज तक कोई हमारा हीरो ऐसा नहीं है, बुल्ले शाह हमारा हीरो है ही नहीं, है ना, ना आपके वो सिंध के जो थे, हम उनको मानते ही नहीं हैं।
हुँ।
बोले ये क्या, ये तो सिर्फ सोचता था। दुनिया भर में अरिस्टोटल को मान रहे हैं क्योंकि वो सोचता था। हम कहते हैं ले बैठा रहंदा पढ़दा कुछ कम करना नहीं, कम दे जोगे कोई नहीं है, देखो बैठा रहंदा फलसफा झाड़ रहा, उसकी कहीं शादी भी नहीं होती है, वो वैसे ही मर जाता है।
हाँ।
<laughs> तो we have lost the purpose of life जिसे कहते हैं ना। हमें कहीं इस्लाम में इस्लामिक स्टेट के बनाने का आ, हुक्म नहीं मिला। पूरी मैंने किताब लिख दी tragic illusion of an Islamic state.
I research for ten years, कहीं जिक्र ही, पहला इस्लामिक स्टेट पूरी इस्लाम की तारीख में pakistan है। और हमने जो किया है कि बनते ही बड़बड़ा के अंदर जो किया, चार पाँच सौ लोगों को, निहत्थे लोगों को गोली मार के दरिया में बॉडी डुबो के फिर उनकी गोलियों को बिल भेज दिए लोगों के घर कि इतनी गोलियां मारी थी तो ये आपका आदमी को हमको मारने में इतना खर्चा था, जरा पैसे दे दीजिए।
हुँ। बिल्कुल। यस। बिल्कुल। सर एक अ, मतलब आखिर एक आखिरी सवाल कि हम अ अ, ठीक है, हमने इस्लाम के नाम पे मुल्क अ अ, जो दो कौमी नज़रिए का आप ज़िक्र कर रहे हैं अ, टू नेशन थ्योरी और ये सारी चीज़ें। सर ये हो गई लेकिन मसला ये हुआ कि ना तो हम अ, वो प्रॉपर इस्लामी मुल्क बने, ना हम सेकुलर बने और ना हम कुछ और सर मैं कहता हूँ अगर हो लेट्स सपोज़ मैं कहता हूँ कि चले चले अगर है, तो उसके बावजूद सर तो हम तो कहीं पे अ, मसला ये है कि हम ना उधर के हुए, ना इधर के हुए।
देखिए इस्लामी मुल्क होता ही नहीं है सर कोई, हो ही नहीं सकता। हाँ, वो कहते हैं ना, ना तीनों में ना तेरों में।
एग्ज़ैक्टली।
हाँ, we are we are the odd people. हम पे आप, हमारा कंट्रीब्यूशन ये कि सिर्फ हमारा मजाक उड़ाया जा सकता है। तो सर्कस में क्लाउन नहीं होता, वो इधर उधर घूमता रहता है, अजीब से उल्टे सीधे बातें करता है, गुब्बारे बांटता रहता है।
जी। हुँ, बिल्कुल, यस।
हम जोकर हैं दुनिया के।
जी।
हम चोरी का एटम बम रखते हैं, ऐसी बात नहीं है। हम एयरफोर्स के जहाज खरीदते हैं और उसकी कमीशन के पैसे खाते हैं।
हुँ।
हमारे यहाँ जो मिलिट्री का सामान इंपोर्ट होता है उसमें किसी और के पैसे बन रहे होते हैं। 300 रिटायर्ड जनरल कनाडा में रह रहे हैं और उन जहां वो रहते हैं आपको यानी द मोस्ट एक्सपेंसिव स्ट्रीट मिसिसागा रोड है, उस पर जनरली जनरल है और उनकी बीवियां, एक तो उन्होंने घर खरीद लिया है जिसमें वो इवनिंग में क्लब जाती हैं सारी आंटियां। देखिए ना क्लब, सिंध क्लब, तो उन्होंने <laughs> बना दिया वहां, आंटियां जमा होती हैं शाम को। बेड़ा गर्क किया है कोई कितने साल से पढ़े आप देखिए इंडियंस की कि कहाँ कहाँ वो नहीं है पहुंच गए। ब्रिटिश यूनाइटेड स्टेट्स में देख लीजिए, यूके में देख लीजिए, प्रीति पटेल जैसी हिपोक्रेट औरत भी जो खुद रेफ्यूजी थी और रेफ्यूजी भेज रही है रवांडा, लेकिन she is there.
हुँ। जी, जी।
Home minister को देखिए, एक है हमारा शायद हेल्थ मिनिस्टर कहीं इधर उधर, but they are everywhere because they are capable of doing something.
हुँ, राइट।
हमारे यहाँ फैमिलीज में नाम रखने का कन्वेंशन नहीं है।
<clears throat>
एक फैमिली में चार बच्चों के चार लास्ट नेम होते हैं।
किसी एक बच्ची का जहां आरा है, दूसरी का है परवीन बेगम। भाई आपका सरनेम क्या है? इसका आरा है और उसका बेगम है।
राइट।
बारह लोग आए, बारह के अलग सरनेम है। अरे भैया एक छुरी होती है प्याज काटने की, एक होती है मक्खन काटने की, एक होती है जैम लगाने की। हमने कहा एक है बस, इधर लगाओ काट।
जी, जी। ठीक है sir.
We have not yet gone to that level where we want to understand कि ये पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी कहाँ जा रही है।
ओके, फाइन बिल्कुल सही। एग्ज़
प्रोडक्शन का हमें आइडिया नहीं है। आठ घंटे का दिन वर्कर डे क्या होता है हमारे यहाँ वीकेंड का कंसेप्ट नहीं था।
हाँ।
वेस्टर्न सिविलाइजेशन से हमने लिया है सब कुछ, वरना तो गुलाम ही होते थे ना।
जी। ऑलराइट। बिल्कुल अ, सर ये अ, म क्योंकि बातें तो बहुत सारी हैं और बहुत सारे और भी सवालात हैं क्योंकि टाइम खत्म हो किसी और शो में होपफुली अ, फिर उस पर डिस्कशन करेंगे, आईएमएफ भी है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन खैर एनीवे अ
वक्त कम है। जी। जी, जी, जी। बाय the way आईएमएफ जो है वो अमेरिका शरीफ है।
<laughs>
इट्स ये ये समझ क्यों नहीं आती लोगों को? IMF is the United States of America. पैसा ही उसका है तो वो क्या वो क्या क्या भोला बन जाएगा, अरे पता नहीं आईएमएफ कौन है।
यस बिल बिल्कुल।
अरे तुम ही चलाते हो, तुम ही देते हो, तुम उसका नाम अलग रख देते हो।
एग्ज़ैक्टली।
पीछे से कहता मैं रेकमेंड करता हूँ, जरा तीन चार मेरे काम कर दो, मैं डोंट वरी बाइडन क्या है, मैं आई डू इट.
<laughs>
वही तो है आईएमएफ, बाकी कौन है?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल और अभी क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ pakistan ये कोशिश भी कर रहे हैं, अमेरिका को कहा है कि आप आईएमएफ से कहें कि थोड़े से जो उन हमारे स्क्रूज़ बहुत ज़्यादा टाइट कर लिए हैं, तो उसको हल्का-सा लूज़ कर लें।
हाँ।
देखते हैं कि क्या होता है लेकिन ऑलरेडी अ, अवाम की वाक़ई में सर काफ़ी चीखें निकली हुई हैं, पेट्रोल, डीज़ल की कीमत हो, बिजली हो, लोड शेडिंग हो, ये सारी चीज़ें अ, मतलब जिसे कहते हैं एक्सेलरेटर से पाँव ही नहीं हट रहा हुकूमत तो
इसके इलाज हैं सर, इनके सबके इलाज हैं। ऐसा नहीं है कि ये अनगवर्नेबल है।
एग्ज़ैक्टली।
कभी कुछ सच्चे दिल से खाकसारों की तरह कुछ एक एक ग्रुप हो जो कहे कि लफ्ज मैं जो है ना, मी, आई, इसको हटा दें, वो बुल्ले शाह वाली बात है, इसको खत्म कर दें, सर्विस में जाएं। इट्स एन अमेजिंग कंट्री। मैं आप बताएं कौन सा मुल्क है जिसका चीन से बॉर्डर है, इंडिया से है, ईरान से है, अरेबियन सी पे है, अरबी भी इन्फ्लुएंस है, पर्शियन भी है, बंगाली भी है, पंजाबी भी। It is ideally situated to be like country like Hong Kong, you know, सारे रास्ते यहाँ से गुजरते हैं। ये पता ही नहीं किसी को। वो शलवार कमीज पहन के जाके मिलने चले जाते हैं प्रेसिडेंट से, हाथ में तस्बीह लेके। यार हद हो गई, हम सोने में पहनते हैं शलवार कमीज, उन्होंने
Right <laughs> right, right, right.
<laughs> लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है कि बहुत कुछ है। एक दफ़ा हसन निसार साहब से बात हो रही थी, कई साल पुरानी बात है, उन्होंने कहा कि अ, मतलब इसमें हमारा क्या कमाल है अगर हमें कोई नेचुरल रिसोर्सेज़ खुदा ने दिए या कुछ और जिस तरह की लोकेशन दी हुई है, लेकिन अगर हम उससे फ़ायदा सर नहीं उठा सकते तो फिर यही हाल होता है जो इस वक़्त हम जिससे गुज़र रहे हैं।
जी।
आपने बिल्कुल सही बात कही कि मैं ख़त्म करनी पड़ेगी बुल्ले शाह साहब और बहुत सारे अ, इस तरह के सूफ़ी शायर हैं जो कहते हैं कि मैं, मैं नहीं करनी, तू, तू करनी है और जब तू, तू करेंगे तो फिर आप बेहतर अंदाज़ में अ, आप डील कर सकते हैं दुनिया के साथ और अपनी अवाम के साथ।
हाँ। जी, जी। ना। बिल जी, जी।
सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का and thank you very much for watching debate with Fakhar yousafzai. किसी और डिबेट में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सर, अल्लाह हाफ़िज़।
खुदा हाफ़िज़।
Thank you.
तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा और Tarek fatah की नॉलेज से आपकी नॉलेज भी बड़ी होगी। तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग और नई वीडियोस लाते रहें। तो अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय Bharat.